माता धारी देवी का मंदिर उत्तराखंड के पौड़ी ज़िले के श्रीनगर गढ़वाल में स्थित एक भव्य मंदिर है। यह मंदिर काली माता को समर्पित है। इसे उत्तराखंड की संरक्षक एवं पालकी देवी के रूप में माना जाता है। इस मंदिर में देवी की मूर्ति का सिर्फ़ ऊपरी भाग सिर स्थित है एवं निचली भाग काली मठ में स्थित माँ मैठाणा नाम से प्रसिद्ध है। अब यह मंदिर डैम के बीच में स्थित है और चारों ओर से पर्वत घाटियों से घिरा हुआ है। माँ धारी देवी के बारे में एक कहानी प्रचलित है, जिसे आपको जानना चाहिए। माता धारी देवी सात भाइयों की इकलौती बहन थी। माता धारी देवी अपने सातों भाइयों से अत्यंत प्रेम करती थी। वह स्वयं उनके लिए अनेक प्रकार के खाने के व्यंजन बनाती थी और उनकी अत्यंत सेवा करती थी। यह कहानी तब की है जब माँ धारी देवी केवल सात साल की थी, परंतु जब उनके भाइयों को यह पता चला कि उनकी इकलौती बहन के ग्रह उनके लिए खराब हैं तो उनके भाइयों उनसे नफरत करने लगे। वैसे तो माता धारी देवी के सातों भाई माँ धारी देवी से बचपन से ही नफरत करते थे, क्योंकि धारी देवी बचपन से ही सांवला था, परंतु माँ धारी देवी अपने सात भाइयों को ही अपना सब कुछ मानती थी, क्योंकि इनके माता पिता के जल्दी गुजर जाने के कारण धारी देवी का पालन पोषण अपने भाइयों के हाथों से ही हुआ था और उनके लिए अपने भाई ही सब कुछ थे। धीरे धीरे समय बीतता गया और धारी माँ के भाइयों की माँ के प्रति नफरत बढ़ती गई, परंतु एक समय ऐसा आया कि माँ के पांच भाई की मौत हो गई और केवल दो शादीशुदा भाई ही बचे। और इन दो भाई की परेशानी और बढ़ती गई, क्योंकि इन दो भाइयों को ऐसा लगा कि कहीं हमारे पांच भाइयों की मौत हमारे इस इकलौती बहन के हमारे प्रति खराब ग्रहों के कारण तो नहीं हुई, क्योंकि उन्हें बचपन से ही यही पता चला था कि हमारी बहन के ग्रह हमारे लिए खराब हैं। और इन दो भाइयों को यह डर सताने लगा कि कहीं अब हमारी बारी तो नहीं। और इन दो भाइयों ने साथ में विचार विमर्श किया और अपनी इस इकलौती बहन को मारने की साजिश रची। साथ में इनकी पत्नियों ने भी इन्हें यही करने की प्रेरणा दी कि वह अपनी बहन को मार दे और उन दोनों भाइयों ने वही किया। इन दो भाइयों ने जब वह कन्या अर्थात माँ धारी केवल तेरह साल की थी तो उनके दोनों भाइयों ने उनका सिर उनके धड़ से अलग कर दिया और उनके मृत शरीर को रातों रात नदी के तट में प्रवाहित कर दिया और इस कन्या का सिर वहाँ से बहते बहते कलियासोत के धारी नामक गांव।
तक आ पहुँचा। जब सुबह सुबह का वक्त था तो धारी गांव में एक व्यक्ति नदी तट के किनारे पर कपड़े धुल रहा था तो उन्होंने सोचा कि नदी में कोई लड़की बह रही है। उस व्यक्ति ने कन्या को बचाना चाहा, परंतु उन्होंने यह सोचकर कि मैं वहाँ जाऊँ तो जाऊँ कैसे, क्योंकि नदी में तो बहुत ही ज़्यादा पानी था और वह इस डर से घबरा गए कि मैं कहीं स्वयं ही ना बह जाऊँ और उसका धैर्य टूट गया और उसने सोच लिया कि मैं अब इस कन्या को नहीं बचाऊंगा। परंतु अचानक एक आवाज़ नदी से उस कटे हुए सिर से आई जिसने उस व्यक्ति का धैर्य बढ़ा दिया। वह आवाज़ थी कि तू घबरा मत और तू मुझे यहाँ से बचा और मैं तेरे को यह आश्वासन दिलाती हूँ कि तू जहाँ जहाँ पैर रखेगा मैं वहाँ पे तेरे लिए सीढ़ी बना दूंगी। कहा जाता है कि कुछ समय पहले ये सीढ़ियाँ यहाँ पर दिखाई देती थी। कहा जाता है कि जब जब वह व्यक्ति नदी में कन्या को बचाने गया तो सच में अचानक एक चमत्कार हुआ। जहाँ जहाँ उस व्यक्ति ने अपने पैर रखे वहाँ वहाँ पर सीढ़ियाँ बनती गई। जब वह व्यक्ति नदी में गया तो उस व्यक्ति ने उस कटे हुए सिर को जब कन्या समझकर उठाया तो वह व्यक्ति अचानक से घबरा गया। वह जिसे कन्या समझ रहा था वह तो एक कटा हुआ सर है। फिर उस कटे हुए सिर से आवाज़ आई कि तू घबरा मत, मैं देवी रूप में हूँ और मुझे एक पवित्र सुंदर स्थान पर एक पत्थर पर स्थापित कर दे। और उस व्यक्ति ने वही किया जो उस कटे हुए सिर ने उस व्यक्ति को बोला, क्योंकि उस व्यक्ति के लिए भी वह किसी चमत्कार से कम नहीं था कि एक कटा हुआ सिर आवाज़ दे, उस व्यक्ति के लिए सीढ़ी बनाए एवं उसे रक्षा का आश्वासन दे। यह सब देखकर वह व्यक्ति भी समझ गया कि यह एक देवी ही है। जब उस व्यक्ति ने उस कटे हुए सिर को एक पत्थर पर स्थापित किया तो उस कटे हुए सिर ने अपने बारे में सब कुछ बताया कि मैं एक कन्या थी जो कि सात भाइयों की इकलौती बहन थी और मुझे मेरे दो भाइयों के द्वारा मार दिया गया। और जब यह सब कुछ बताकर उस कटे हुए सिर ने एक पत्थर का रूप धारण कर लिया, तब से उस पत्थर की वहाँ पर पूजा अर्चना होने लगी और वहाँ पर एक सुंदर धारी देवी मंदिर बनाया गया था। और जो उस कन्या का धड़ वाला हिस्सा था वह रुद्रप्रयाग के काली मठ में माँ मैठाणी के नाम से प्रसिद्ध हुआ। यहाँ पर भी माँ का भव्य मंदिर है और इस मंदिर को बदन वाला हिस्सा भी कहा जाता है।
धार्मिक परंपराओं के अनुसार काली मठ एक ऐसा स्थान है जहाँ देवी काली ने रक्त बीज नामक राक्षस को मारा था। कहा जाता है कि जब कोई भी व्यक्ति यहाँ पर सच्चे मन से आता है तो उसकी सभी मनोकामना पूर्ण होती है। Maa Dhari Devi की एक कहानी के मुताबिक कहा जाता है कि Maa Dhari Devi अपने मंदिर में एक दिन में अपने तीन रूप बदलती है, जो निम्न प्रकार है। प्रातःकाल छोटी बच्ची, दोपहर में युवती और शाम के समय वृद्ध का रूप Maa Dhari Devi लेती है। जय।